नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जापान के former prime minister Shinzo Abe आज उनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। इस वीडियो में आज हम इस पूरे इंसिडेंट को कवर करेंगे, साथ में हम लोग डिस्कस करेंगे Shinzo Abe के जो पॉलिटिकल करियर है और उस पूरे पॉलिटिकल करियर पे हम आज डिस्कशन करने वाले हैं, कब कैसे क्या हुआ, साथ में जब वो प्राइम मिनिस्टर थे तब किस तरह से इंडो जापान रिलेशंस अपने क्लाइमेक्स पे थे और हमेशा से उन्होंने क्या कोशिशें करी इंडिया और जापान के रिलेशंस को बेस्ट बनाने में, ये सब चीज़ों पे हम डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ये आर्टिकल आप देख सकते हैं टाइम्स ऑफ इंडिया का, shooter held grudge against organisation he believed Abe was connected to. तो अभी तक तो आपने सब सुन ही लिया होगा, मैं एक बार फिर भी बता देता हूं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। साढ़े ग्यारह बजे का टाइम था जब ये व्यक्ति जिसका नाम था यामागामी, ये आ, गोली मार देता है Shinzo Abe को। Shinzo Abe जापान के नारा शहर में कैंपेनिंग कर रहे थे। 10 जुलाई को अपर हाउस के इलेक्शंस थे। अपर हाउस के इलेक्शंस की कैंपेनिंग में ये व्यक्ति यामागामी वहां पर आता है और दो गोलियां Shinzo Abe के सीने में जाके लगती हैं। Shinzo Abe वहां गिर जाते हैं और उनको हॉस्पिटल ले जाया गया, नारा मेडिकल यूनिवर्सिटी, वहां पर डॉक्टर्स ने उनको डेड डिक्लेयर कर दिया। इस शूटर को पकड़ लिया गया और इस शूटर से जब पूछा गया कि उसने ऐसा क्यों किया तो उसने रीजन साइट किया कि जिस ऑर्गेनाइजेशन को Shinzo Abe बिलोंग करते थे वो उस ऑर्गेनाइजेशन से काफी खुश नहीं था, वो उस ऑर्गेनाइजेशन से खुश नहीं था। इनफैक्ट उसका कहना यह था कि Shinzo Abe की पॉलिसीज मुझे समझ में नहीं आती थी। लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के जो प्रेसिडेंट थे, लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी जो थी, मुझे उसकी पॉलिसीज समझ में नहीं आती थी, मैं उनकी पॉलिसी से खुश नहीं था। अब ये क्या कारण था खुश ना होने का, this is not very clear, ये भी पता नहीं चला है, ना ही उसने डिस्क्लोज किया है, ठीक है। बट ये एक बहुत ही ट्रैजिक इंसिडेंट था जापान के हिस्ट्री में जब किसी प्राइम मिनिस्टर का इस तरह से असैसिनेशन कर दिया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। इंडिया ने डिक्लेयर किया कि we will have one day of state mourning after Japan ex prime minister Shinzo Abe Abe's death, ठीक है। तो ये ऑफ कोर्स बनता ही था क्योंकि इंडिया के काफी अच्छे क्लोज एलाई था जापान, और इनफैक्ट हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी जी, उनके काफी अच्छे दोस्त भी थे। नरेंद्र मोदी जी का ट्वीट भी आया इस पे और नरेंद्र मोदी जी ने लिखा कि deeply distressed by the attack on my dear friend Shinzo Abe, our thoughts and prayers are with him, his family and the people of Japan. तो सबको ये बात पता है, किसी से ये बात छुपी नहीं है कि मोदी साहब, PM Modi and Shinzo Abe की दोस्ती बहुत अच्छी थी। सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल एलाइज ना होकर वो लोग बहुत अच्छे दोस्त भी थे। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं कि कोई भी जापानीज प्रीमियर कभी इतना इंडिया विजिट नहीं किया जितना Shinzo Abe ने किया, और वो सारा विजिट आप देखेंगे तो पीएम मोदी के टेन्योर में हुआ, ठीक है। इन सब चीजों पे और ही बात करेंगे, बट राइट now जो प्रेसिडेंट है, जो प्राइम मिनिस्टर है जापान के, his name is Fumio Kishida. और फूमियो किशिदा भी आज के टाइम में भी जब भी वो कहीं भी कुछ बात करते हैं तो वो एबे नो Shinzo Abe का नाम जरूर लेते थे, क्योंकि उन्हीं वो एक एक्चुअली पिलर थे। Shinzo Abe is actually a pillar of this political party, Liberal Democratic Party, ठीक है। तो हमेशा जैसे आप देखते हैं ना हमारे कंट्री में भी।
लीडर्स का नाम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सिमिलरली यहाँ पर shinzo abe का नाम एक ऐसा था जापान के अंदर जो जापान का कहीं ना कहीं पिलर की तरह जाना जाते थे, ठीक है। तो उन्होंने भी कहा कि दिस इज समथिंग, ऐसा एक्ट हुआ है ये जिसकी माफी नहीं हो सकती, it is an unforgivable act, और हम उस शूटर को या जो भी इसका जिस पे भी यहाँ पर यह एलिगेशन लगा है, जो भी इसका कॉन्विक्ट होगा उसको हम कर्री से कर्री सजा यहाँ पर देने वाले हैं, ठीक है। तो जो असैसिनेशन हुआ है कंट्री के बेस्ट नोन पॉलिटिशियन का, ये तब हुआ है जब जापान में जो गन के ऊपर लॉ है वो काफ़ी स्ट्रिक्ट है, ठीक है। जैसे कि आप अमेरिका में देखते हैं वहां पर तो गन को ओन करने का जो कानून है काफ़ी ज़्यादा लीनियंट है, but on the contrary Japan में आपको इस तरह के कोई भी लॉ देखने को नहीं मिलेगा, वहां पर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट लॉ है when it comes to owning a gun, ठीक है। और ये तब हुआ है जब यहां पर इलेक्शन की कैंपेनिंग चल रही थी, अपर हाउस के इलेक्शंस यहां पर होने वाले थे, ठीक है। Next, Abe Shinzo Abe Japan longest serving prime minister थे। अभी 2020 में उन, उन्होंने हेल्थ रीजंस की वजह से अपने आप को अपना रिजाइन रेजिग्नेशन दे दिया था, लेकिन इनफैक्ट जब वो पहली बार बने थे प्राइम मिनिस्टर 2006 में, तो भी उन्होंने एक साल में रिजाइन कर दिया था, एंड that time also कुछ मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस उनको आ गए थे। तब लगा नहीं था कि shinzo abe वापस पॉलिटिक्स में आएंगे, बट 2012 में वो रिबाउंस करते हैं और फिर 2012 से लेकर 2020 तक वो जापान के प्राइम मिनिस्टर रहते हैं, ठीक है। ही वॉज सक्सीडेड बाय, उसके बाद सुगा यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर बने and presently now the prime minister is Fumio Kishida, ठीक है। नेक्स्ट की बात करें, अब देखिए यहाँ पर एक बात बताना और जरूरी है, आर्टिकल पढ़िए, from visiting Sabarmati to performing Ganga Aarti, ठीक है ना। काफी जब इनका विजिट होते थे इंडिया में, पीएम मोदी पीएम मोदी साहब के प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद ऑफ कोर्स, तो इन्होंने काफी जगह विजिट किया इंडिया के अंदर, ठीक है ना। और आपको पता ही है कि जापान का बहुत ही ज्यादा रोल है इंडिया के डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स में, है ना, स्मार्ट सिटीज में काफी ज्यादा रोल है डेवलपमेंट में, राइट। और साथ में आप देखिए इनको shinzo abe को पद्म विभूषण से भी नवाजा गया था। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए इंफॉर्मेशन है कि वो पद्म विभूषण भी यहाँ पर उनको मिला हुआ था। Apart from that Shinzo Abe ने क्वाड का जो इनिशिएटिव है उसको शुरू किया था। ही इनिशिएटेड दी क्वाड। क्वाड आपको पता होगा एक ऐसा ग्रुप है जो चाइना को काउंटर करने के लिए बनाया गया था, राइट। उसमें आप देखेंगे तो यूएस है, इंडिया एंड जापान थे initially, then later on Australia joined it, ठीक है। तो उस वक्त इसको एक तरीके से बढ़ाने के लिए, मतलब क्वाड कंट्रीज का यहाँ पर ग्रुप लाने के लिए, साथ लाने के लिए, उसको ग्रो करने में shinzo abe जी का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था। As you can read this article, how Shinzo Abe initiated Quad played a pivotal role in transforming India Japan ties, right. अब from his first visit to India, पहली बार जब वो विजिट करते हैं इंडिया में 2006 और 7 में करते हैं, और उसके बाद फिर पीएम मोदी साहब देखिए बनते हैं 2014 में, तो 2014, 15, 17 में लगातार वो इंडिया को विजिट करते हैं। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं 2014 में ही प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह थे, उन्होंने इनको इनवाइट किया था रिपब्लिक डे परेड में as a chief guest. As you can read, invited by PM Manmohan Singh, he was the first Japanese dignitary to attend India's Republic Day parade as chief guest in 2014। तो अपने आप में समझ में आ रहा है कि इंडिया और जापान के जो टाइज हैं वो कितने ज़्यादा अच्छे थे, ठीक है। अब कुछ इनके बारे में इंफॉर्मेशन ये भी है कि इनको इन 1993 में ये हाउस ऑफ द रिप्रेजेंटेटिव्स में इलेक्ट हुए थे और फिर उसके बाद इनको चीफ कैबिनेट सेक्रेटरी बना दिया गया था बाय द प्राइम मिनिस्टर उस वक्त कोइजुम कोइजुमी थी, ठीक है ना। इनको उसने उन्होंने चीफ सेक्रेटरी बनाया और फिर उसके बाद इन्हीं को, इसी प्राइम मिनिस्टर को रिप्लेस करके वो खुद प्राइम मिनिस्टर बन गए थे 2006 में जाकर, और वो एलडीपी यानी लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के प्रेसिडेंट भी बन गए थे, ठीक है ना। वन मोर इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जापान के youngest post war prime minister थे ये, ठीक है, और साथ में वर्ल्ड वॉर टू के बाद he was the first to have been born, मतलब वर्ल्ड वॉर टू जो खत्म होती है तो उसके बाद he is the first to be born जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं, राइट। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन है जो आपको उनके बारे में याद रखनी चाहिए। एंड इनफैक्ट ये भी बड़ी बात है कि जापान जो है इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट इन्वेस्टर है, ठीक है ना। Japan is third largest investor in the Indian economy. तो ऑफकोर्स इंडिया और जापान के जो टाइज हैं वो कितने इंपॉर्टेंट है, जापान कितना ज़्यादा इन्वेस्ट करता है इंडिया के अंदर, ये सब चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं, क्योंकि हमेशा से जापान ने इंडिया की मदद करी है, सॉफ्ट लोन्स दिए हैं इंडिया को। इंडिया में बहुत सारे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स हुए हैं जापान की तरफ से, कई सारे प्रोजेक्ट्स आज भी रनिंग है, और ये सब कुछ देन आप देखोगे तो Shinzo Abe की थी जब वो प्राइम मिनिस्टर थे। काफ़ी अच्छा टेन्योर था, काफ़ी अच्छा, अभी भी जापान के साथ बहुत अच्छे संबंध है हमारे, but of course Shinzo Abe के टेन्योर में this was at a different level. तो आई होप आपको ये कुछ छोटा सा वीडियो था जो इनके ऊपर था, इनके को डेडिकेट करते हुए था। उम्मीद है आपको सब चीज़ें समझ में आई होंगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।